हले वेरीवन आज हम आपको DTF T-shirt printing के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं DTF printing में आपको सबसे पहले जो हमारे जो sticker रहेते हैं जो भी प्रिंट रहेगा आपका T-shirt के ऊपर आने वाला है है वो पहले हम प्रिंट पहले ही करके ले चुके है इस प्रोसेस में आपको एक फब्रेस मशिन लगेगी Fine one Anthony Buttongahire । इस मशिन को कहा से परिक्षा करना है उसका link में. डिस्क्रेशन बॉक्स में दे लोगो आने वाला है और पीछे साइड नाम आने वाला है जो बड़े अक्षरों में है यह दिखिए जो नाम है पीछे की साइड आने वाला है अरो ग्याम रदुल्या अभी हम इस टिशट को इस प्राकर पीछे से बैक साइड से उसको सेट करेंगे उसके बाद उस टिकर को हम प्रॉपर फिट करेंगे वहां पे जहां पे उसको प्रिंट करना है लोकेशन उसका इस हिट प्रेस में हम जो टेंपरेचर है वह वन सिस्टी फाई के आराउंड सेट करने वाले है और जो टाइमर रहेगा वह पंदर सेकेंड का टाइमर हम सेट करने वाले है उसमें अब यह देखो मश्यन में हमने अभी स्टार्ट बटन दबा दिया है वहां पे काउंट हो रहा है देखो नाइन एट सेवन सिप पंदर सेकंड में हमारा भी टीशेट रेडिय होने वाले प्रिंट हो के है अब इसको हम थंडा होने के लिए छोड़ देंगे आप इस श्टिकर तुरन भी निकाल सकते उसको प्रॉपर करना है और अब करने के बद आप उस्टिकर को निकाल पाओगे आप इस अब इस श्टिकर आप निकल गया है और जा टीशट देखो कितना बढ़ा दिख रहा है अभी प्रॉपर प्रिंट होक। आप इसमें उसे प्रकर हमने जो हमारे बाकि टीशेटे में प्रिंट कर लिए अब हम सामने का लोगो प्रिंट करने वाले हैं अभी इस T-Shirt में आगे तरफ Adidas का जो लोगो है उसको हम कवर करेंगे क्योंकि कभी-कभी अगर T-Shirt के ऊपर पहले कोई लोगो रहेगा तो वो खराब होने के चांसेस रहते हैं इसके लिए हम उसको ऊपर से एक प्लास्टिक कवर बिठा देंगे ताकि उसको खराब ना हो सके अभी हमने लोगो को सेट कर दिया अभी फिर से जाएगा मशिन में और अभी हम उसको प्रेस कर देंगे हिट प्रेस में से 15 सेंड रखेंगे अभी अगर T-Shirt का कॉंटिटी कम अभी रहेगा तभी आपको मार्जिन अच्छे से मिल जाएगा डिटे प्रेंटिंगा यही फायदा रहता है जितना थंडा होने के बाद अगराम श्टिकर निकाल लेंगे तो वह अच्छे से प्रॉपर निकल के आता है उसके उपर का जो प्लास्टिक हैं अगर देखिए क इतना बड़े यह श्टिकर आकर प्रेंटों के आया है कि इतना बड़े यह श्टिकर उसका निकल गया है हम आपके लिए इसे नए नए वीडियो लाते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना और वीडियो को एक लाइक करें धन्यवाद झाल